जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे। क्या हाल चाल बच्चा लोग, सब ठीक ठाक, बढ़िया, मजा मा? हाँ, तुम लोगों को तो बिल्कुल मजा ही आ गया होगा इस तरह के सेशन के बाद बाबू। क्वेश्चन तो ऐसा ऐसा हुआ है कि बस कहीं भी बाहर से यार देखो यार, अभी मैंने neet का पीवाईक्यू उस दिन सॉल्व कराया था, एक भी क्वेश्चन कहीं बाहर से आया नहीं आया, ठीक है। आज अपन लोग क्या ही पढ़ने वाले हैं इसकी अपन बात ही नहीं करेंगे। पहले मैं तुम लोगों से कुछ सवाल करूंगा, उसका मुझे जवाब चाहिए। लेट करो। हाँ, ये गिलास है, क्या है? गिलास है बाबू, मेरी गिलास बाबू ढंग की है, ठीक है। इसके बाद बाबू मेरे पास क्या है, एक लोटा है, ठीक है। इसके बाद मेरे पास बाबू एक बाल्टी है, ठीक है। लेट कर लो, ग्लास लंबी है, लोटा इतना बड़ा है, बाल्टी ऐसी है, ठीक है। बाल्टी लगना भी चाहिए, ठीक है। <clears throat> ये बताओ, अगर मैं बाबू किसके पास पानी धारण करने की क्षमता ज्यादा है? क्या चीज? किसके पास पानी धारण करने की क्षमता ज्यादा है? ए बाबू मेरा क्वेश्चन है, गिलास है, लोटा है और बाल्टी है, किसके पास पानी धारण करने की क्षमता ज्यादा है? तुम लोग बोलोगे सर बाल्टी, ठीक है। हाँ, लोटे के पास उससे कम है, गिलास के पास उससे कम है। चलो दूसरा क्वेश्चन, पानी धारण करने की क्षमता से तुम लोग क्या समझ पा रहे हो? जैसे मैं बोलूं बाबू एक शब्द है धारणा शक्ति, क्या? धारणा शक्ति। बाबू जिसकी धारणा शक्ति जितनी ज्यादा उसकी मेंटल पावर, मेंटल एबिलिटी उतनी ज्यादा। जितनी ज्यादा तुम्हारी धारणा शक्ति होगी उतनी ही ज्यादा तुम्हारी मेंटल एबिलिटी होगी, मेंटल पावर होगी। आज हम लोग बात करने वाले हैं धारणा शक्ति की। धारणा शक्ति क्या होती है? पानी से थोड़ा समझ पा रहे होगे, इसका मतलब धारणा शक्ति से तुम यह समझ पा रहे होगे सर, जैसे लेट कर लो ये तुम्हारा दिमाग है या तुम हो, मैंने नॉलेज दी, क्या बाबू नॉलेज, मैंने बाबू इसमें ज्ञान दिया, और ज्ञान को स्टोर करने की जितनी क्षमता तुम्हारे अंदर है उसी को बोल देंगे तुम्हारी धारणा शक्ति। ज्ञान को रख पाने की, क्या चीज? ज्ञान को पचा पाने की, रख पाने की क्षमता, ठीक है, store to ability to store, ठीक है।
एबिलिटी टू स्टोर या स्टोरिंग एबिलिटी, स्टोरिंग पावर, कितनी तुम्हारे अंदर एबिलिटी है, कितनी तुम्हारी क्षमता है ज्ञान को रख पाने की, उसे क्या बोलते हैं बाबू? धारणा शक्ति। समझ में आ गई मेरी बात? हाँ सर समझ में आ गई आपकी बात कि एबिलिटी टू स्टोर, नॉलेज को स्टोर करने की एबिलिटी जो है उसे मैं बोल दूंगा धारणा शक्ति, मेंटल पावर पे। ठीक है, ठीक बाबू। इसी तरीके से लेट करो समुद्र होता है। हाँ सर समुद्र होता है, उसके अंदर बाबू ढेर सारी नदियां मिलती हैं। सर बताना क्या चाह रहे हो सर, जल्दी कॉन्सेप्ट पे आओ, मेरा दिमाग खाली हो रहा है। भाई तो अपना दिमाग खाली ना कर, पहले समझ ले, नहीं समझ नहीं पाएगा। जैसा समझा रहा हूँ वैसे समझता जा। समुद्र है, समुद्र के अंदर ढेर सारी नदियां आती हैं, ढेर सारा पानी आता है। क्या समुद्र का लेवल ऊपर उठता है? नहीं सर, समुद्र का लेवल तो वही का वही रहता है। ठीक है भाई, मतलब पचास नदियों का पानी आया लेकिन फिर भी समुद्र का लेवल एक ऊपर नहीं उठा। चलो किसी बहुत बड़ी झील में चलो सर, बहुत बड़ी झील में अगर जो है ना कोई बहुत बड़ी झील हो, बड़ी झील, इसके अंदर सर अगर एक नदी का पानी आ जाए ना तो भी इसमें थोड़ी मोड़ी बाढ़ आ जाएगी, बहुत बहुत कम, मतलब बस पता नहीं चलेगा, लेकिन हाँ भाई झेल जाएगी, इतना हो जाएगा। लेकिन इसका बाबू दस मीटर लेवल ऊपर उठ जाएगा, दस मीटर बीस मीटर ऐसे उठ जाएगा, दस, दस मीटर बारह मीटर मान लिया, दस मीटर उठा बाबू। इससे अगर छोटी झील हुई तो क्या होगा सर? छोटी झील में सर तीस पच्चीस मीटर उठ जाएगा, बहुत तगड़ी बाढ़ आ जाएगी। एक नदी का पानी आ जाए पच्चीस पच्चीस छोटी, किसी छोटी झील में, किसी छोटी मोटी झील में एक बार में आ जाए इतना पानी, पता नहीं चलेगा क्या ही हो जाएगा, पूरा एकदम झील डबान अब भर गई और ऊपर फ्लो करने लगा। अगर बाबू तालाब पोखरे, तालाब पोखरे कुएं कुएं की बात तो की नहीं जा सकती, पूरा गांव मटियामेट हो जाएगा, बराबर हो जाएगा उतने में, है कि नहीं? इसका मतलब क्या है, समुद्र की धारणा शक्ति ज्यादा है, बड़ी झील है, फिर झील है, फिर यहाँ पे अगर मैं कुएं की बात कर लूं तो कुआं बाबू, कुआं तो कुआं ही है। किसी बढ़िया तालाब की बात कर लूं तो तालाब कुआं, बस समझ सकते हो कि हाँ भाई बाढ़ तो आने ही वाली है, तालाब ज्यादा पानी रख पाएगा। हाँ तालाब कुआं। सर कहना क्या चाह रहा हो बाबू? मैं कहना ये चाह रहा हूं ना कि तुम धारणा शक्ति को पानी के धारण करने की क्षमता को कैसे नापोगे? इनके ये सारे अपने पास अब तक मिला, समुद्र मिला, नदी मिली, बड़ी झील मिली, झील मिली, कुआं मिला, तालाब मिला, इन सब की पानी को स्टोर करने की कैपेबिलिटी तो कैसे नापेगा यार? किसकी पानी की स्टोर करने की कैपेबिलिटी ज्यादा है? भर के तो देखेगा नहीं, भर के देखेगा तो बाढ़ ही आ जाएगी, तो तू डूब जाएगा, हाँ देखने लायक नहीं रहेगा। कैसे समझ जाएगा कि पानी को स्टोर करने की कितनी क्षमताएं हैं इनकी? बता मेरे को, समझा, दिमाग लगा।
मैं बताऊं, सोच लिया? सोच सोच जल्दी सोच, जल्दी सोच, आखिर क्या ही क्या ही तू करेगा कि इनकी पानी की स्टोर करने की क्षमता को नाप सकेगा। पानी की धारण करने की, पानी को रखने की क्षमता इनकी कितनी है, कैसे तू नापेगा, बता। सोच लिया? अब मैं समझाता हूं उसे, सोच। मैंने पानी दिया और जो भी मेरा है, कुछ भी हो, झील हो, तालाब हो, समुद्र हो, जो कुछ भी है, जो भी ये ऑब्जेक्ट, जो भी मेरा ये पानी स्टोरिंग एजेंट है, इसका लेवल कितना राइज किया, क्या इसका लेवल कितना राइज किया, कितना राइज इन, इसका स्तर कितना चढ़ा, इसका स्तर, पानी का स्तर, जल स्तर कितना बढ़ा, प्लस कितना पानी दिया, ठीक है। इन दोनों का रेशियो निकाल लूं मैं। इनफैक्ट ऐसे समझो कि मैं कितना पानी दूं, ब्लू पेन देखो, कितना पानी दूं, सॉरी पिंक वाली, कितना पानी दूं कि एक मीटर स्तर उठ जाए। एक यूनिट लिख देते हैं, एक यूनिट स्तर उठ जाए। मतलब इस पानी के कंटेनर को, नदी हो, झील हो, कुछ भी हो, कितना पानी दूं कि उसका स्तर, वाटर लेवल कितना हो जाए, एक मीटर से ऊपर उठ जाए। मैं बोल दूंगा इतनी क्षमता है। इसे मैं क्या बोलूंगा, इनके पानी की धारिता। क्या बोल दूंगा, पानी की धारिता। या ऐसे लिखते हैं, चलो अंग्रेज अपने को ही नाम देना है ना, तो जल धारिता दे देते हैं, कुएं की जल धारिता या फिर इसकी जल धारिता, इसकी जल धारिता लिख लो यहाँ पे, झील की या कुएं की, कुएं की लिख देते हैं, कुएं की जल धारिता। कुएं की जल धारिता बाबू कैसे नापे, हमने कितना पानी दिया तो इसका स्तर एक यूनिट से ऊपर उठा। क्या, कितना पानी देने के बाद इसका स्तर कितना उठा, एक मीटर या एक यूनिट से ऊपर उठा। क्लियर है? हाँ सर बहुत ही क्लियर है, अपने को कॉन्सेप्ट ऐसे ही, ठीक है बाबू। यहाँ आ गया तो आओ टॉपिक पे, लिखिए धारिता एवं संधारित्र। धारिता एवं संधारित्र। धारिता बाबू इसी को ही बोलते हैं। क्या हमने क्यू अमाउंट ऑफ चार्ज दिया किसी कंडक्टर को, किसी सुचालक को बाबू मैंने क्या किया, किसी सुचालक को मैंने क्यू अमाउंट ऑफ चार्ज दिया, उसका पोटेंशियल, उसका पोटेंशियल बाबू, उसका ये सरफेस का पोटेंशियल होगा ना, सरफेस का पोटेंशियल वन वोल्ट से ऊपर उठ गया। क्लियर है? जरा गेट करो। हम्म, क्यू चार्ज दिया, कितना क्यू चार्ज दिया, इसका पोटेंशियल उठ गया। समझ में आ रही बात? दिमाग में पचाओ, जल्दी पचाओ। क्यू अमाउंट ऑफ चार्ज दिया, इसका पोटेंशियल वन वोल्ट से ऊपर उठ गया, इसका मतलब क्यू क्या है, इसकी धारिता है। क्यू क्या है बाबू इसकी? क्यू बाबू क्या हुआ, क्यू ही इसकी धारिता हुई, जिसे बोल देते हैं कैपेसिटेंस या सी से डिनोट करते हैं। किससे डिनोट करते हैं? सी से। कितना चार्ज दूं, कितना चार्ज दूं कि इसका पोटेंशियल, इसके सरफेस का पोटेंशियल एक यूनिट से ऊपर उठ जाए, वही जो इसके पहले अपन का था। बोलो sir C equal to Q by V कब आएगा? कॉन्सेप्ट समझना ज्यादा जरूरी है। पहली बात, क्यू हो, सी हो, डी हो, ई हो, इससे अपने मतलब मत रखा करो। हमेशा कॉन्सेप्ट डिजोल्व किया करो कि क्यू की मीनिंग क्या है, सी की मीनिंग क्या है, मीनिंग समझा करो। आईआईटी वाले करते हैं खेला। और एक चीज बता दूं भाई, मेरे पढ़े हुए जितने बच्चे होते हैं उनको स्टार्टिंग में थोड़ा सा लगता है चीजें टफ हो रही हैं, लेकिन वे कभी धोखा नहीं खाते मामलों में, उन्हें कॉन्सेप्ट पता होता है। क्यू अमाउंट ऑफ चार्ज दिया तो पोटेंशियल कितना बढ़ा, एक वोल्ट। तो क्यू क्या है, इसकी धारिता है। ठीक है, आ जाओ आगे। कोई कंडक्टर है बाबू मेरे पास, सुचालक है, ठीक है। सुचालक को जानते हो कि इसके पूरे सरफेस पे पोटेंशियल सेम रहता है, इक्विपोटेंशियल सरफेस होता है, समविभव क्षेत्र, समविभव होता है, ठीक है। इसको मैंने बाबू क्यू चार्ज दिया, क्या दिया, क्यू चार्ज दिया। इसका क्यू चार्ज दिया, इसका पोटेंशियल बाबू, इसका सरफेस का पोटेंशियल क्या हुआ, वी से ऊपर उठ गया। क्या इसका विभव, इसका जो, अ, बाहरी सरफेस है, बाहरी तल है, उसका विभव का मान बाबू कितना उठा, वी से ऊपर बढ़ गया, वी से ऊपर उठ गया।
तुमने क्यू अमाउंट ऑफ चार्ज दिया, वी ऊपर उठ गया, ठीक है। क्यू अमाउंट ऑफ चार्ज पे पोटेंशियल कितना उठा, वी। तो एक वोल्ट उठने के लिए, एक वोल्ट उठने के लिए चार्ज कितना चाहिए होगा सर, क्यू बाई वी। जैसे कि 10 कुलाम चार्ज दिया तो 10 वोल्ट पोटेंशियल उठा, सॉरी 5 वोल्ट पोटेंशियल उठा। एग्जाम्पल देख लो, 10 कुलाम चार्ज पे 5 वोल्ट पोटेंशियल उठा तो 1 वोल्ट उठने के लिए 10 बाई 5, 2 कुलाम चार्ज चाहिए मेरे को, है ना। हाँ सर, एग्जाम्पल से समझ में आ गया। क्यू बाई वी ये क्या है, 1 वोल्ट उठाने के लिए इतना चार्ज चाहिए मेरे को। क्यू बाई वी बाबू पोटेंशियल उठाने, सॉरी 1 वोल्ट पोटेंशियल उठाने के लिए, 1 वोल्ट पोटेंशियल उठाने के लिए Q by V amount of charge मुझे देना पड़ेगा। इसी क्यू बाई वी को बोल देते हैं capacitance क्यू बाई वी, ठीक है। इसी को क्या बोलते हैं बाबू, क्यू बाई वी. इसकी यूनिट हो जाती है बाबू वो फराड। इसकी यूनिट क्या, पहले इतना लिख लो, आगे बात कर लेंगे इसकी, ठीक है। पहले इतना लिख लो, Q by V, C is equal to Q by V. Babu notes साथ साथ बनाए, बनाया करो, क्योंकि बाबू नोट्स ही हैं जो तुम्हारे पास हैं। तुम्हारे पास अल्टीमेटली यही कुछ बचता है। अगर तुम्हारे नोट्स नहीं बनाई तो क्या बनाई, पढ़ाई किस बात की। हाँ पचाओ, एक एक चीज को पचाओ। मैंने क्यू चार्ज दिया, पोटेंशियल we से ऊपर उठ गया। मैंने क्यू चार्ज दिया, पोटेंशियल we से ऊपर उठ गया। क्यू बाई वी क्या है, 1 वोल्ट या 1 यूनिट से पोटेंशियल उठाने के लिए कितना चार्ज दिया, क्यू बाई वी. जितना चार्ज दिया वन, वन वोल्ट पोटेंशियल उठाने के लिए, उसी को भी क्या बोल दिया, capacitance बोल दिया, C is equal to Q by V, ठीक है। हाँ ठीक है, चलो एग्जाम्पल कर लें एक बार। क्वेश्चन 1 देख लो। अपने पास भाई स्फेरिकल कंडक्टर है, जिसका रेडियस कितना है, आर है, ठीक है। हाँ सर ठीक है, स्फेरिकल कंडक्टर है, इसका रेडियस आर है, स्फेयर है पूरा, क्या है, स्फेरिकल कंडक्टर है। मैं पूछ रहा हूं इसका capacitance सी बता दो, सी कितना होगा, कैसे निकालोगे? कुछ नहीं करना है तुम्हें, कुछ भी नहीं करना है। तुम इसको क्यू अमाउंट ऑफ चार्ज दे दो, तुम इसको क्यू अमाउंट ऑफ चार्ज दे दो। सर मैंने क्यू अमाउंट ऑफ चार्ज इसको दे दिया, दे दिया ना, बहुत अच्छा किया। क्यू अमाउंट ऑफ चार्ज इस पे बाबू आने के बाद क्या हुआ होगा सर, क्यू अमाउंट ऑफ इस पे चार्ज आया ना, अब इसके सरफेस का पोटेंशियल बढ़ेगा। हाँ पता कर कितना बढ़ेगा, पता करो कितना बढ़ेगा। सर माना इस पे को, कोई चार्ज नहीं था तो जीरो पोटेंशियल था, जब क्यू चार्ज दिया तो इसका पोटेंशियल हो गया V is equal to K Q by R. मैंने कहा वेरी गुड, क्यू पोटेंशियल देने पर पोटेंशियल कितना चाहा, इतना बढ़ गया। पोटेंशियल इतना बढ़ा ना, हाँ सर बहुत बढ़े, बहुत सही, बस इतनी बात समझना। क्यू पोटेंशियल दिया तो पोटेंशियल क्यू चार्ज दिया, सॉरी क्यू आवेश दिया, क्यू आवेश देने पर विभव का मान इतना बढ़ा, हाँ ठीक है। तो कैपेसिटेंस क्या हो गया, क्यू बाई वी. क्यू कितना है सर, क्यू है। पोटेंशियल बढ़ा कितने से है, के क्यू बाई आर से। तुम्हारा सी का मान कितना आया sir, one by K into R. One by K का मान four pi epsilon naught R, R बड़ा वाला है, लिख लो four pi epsilon naught R, ठीक है। हाँ सर समझ में आ गया आपने को, समझ में आ गया तो अच्छी बात है, और नहीं आया तो यार हम क्या ही कर सकते हैं भाई, नहीं आया तो हम क्या ही कर सकते हैं। हाँ नहीं आया, बहुत ही इजी, बहुत ही इजी क्वेश्चन था ना यार। हाँ बहुत ही इजी क्वेश्चन था ये, ठीक है। लेकिन बाबू तरीका यही है, जब भी कभी तुमसे पूछा जाएगा तो तुम लोग क्या करोगे, क्यू अमाउंट ऑफ चार्ज दोगे, पोटेंशियल नोट करोगे, डीवी को मतलब वी, वी नोट करोगे, वी कितना इंक्रीज हुआ, वी कितना आया, और सीधे तुम्हारा C is equal to Q by V. ए बाबू तरीका हो गया तुम्हारा ए काम करने का। हाँ सर समझ गए, अपना काम करने का तरीका ए है। आ जाओ बाबू अब थोड़ा सा कैपेसिटेंस की हम लोग थोड़ी मोड़ी बात कर लें। कैपेसिटेंस बाबू धारिता बोलते हैं इसको, सी को वो क्या बोलेंगे, धारिता। तुम लोगों को इसकी मीनिंग बाबू स्पष्ट हो गई होगी धारणा शक्ति से, ठीक है। कितना चार्ज स्टोर करने की बात है, ठीक है। इलेक्ट्रिकल एनर्जी स्टोर, इसे बाबू तीन तरीके से लिख सकते हो। इलेक्ट, स्थिर वैद्युत की ऊर्जा स्टोर करने की क्षमता, ठीक है। दूसरा है चार्ज स्टोर करने की क्षमता, ठीक है। और स्थिर वैद्युत की इलेक्ट्रिक फील्ड के फॉर्म में एनर्जी ट्रैप करने की क्षमता, ठीक है। तीनों बातें एक ही हैं, कोई बहुत अलग बात मैंने नहीं की। एक बार इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक फील्ड के फॉर्म में एनर्जी ट्रैप करने की क्षमता, इलेक्ट्रो स्थिर, स्थिर वैद्युत की स्थितिज ऊर्जा स्टोर करने की क्षमता, स्थिर वैद्युत, स्थिर वैद्युत स्थितिज ऊर्जा इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी स्टोर करने की क्षमता और चार्जेज स्टोर करने की क्षमता, ठीक है सर, समझ गए। हाँ आ गया बाबू, लिखिए बाबू इसके बारे में। सबसे पहले इसकी यूनिट जान लीजिए, इसकी यूनिट होती है farad, F A R A D farad. One farad मतलब वन कूलम बाई वन वोल्ट। बहुत बड़ी चीज़ होती है बाबू। वन फैराड का मतलब हमेशा तुम जैसे म्यूसी में काम करते थे ना, म्यूसी में माइक्रोकूलम में टेन की पावर माइनस सिक्स वाले में, वैसे इधर भी अपने को माइक्रोकूलम में ही काम, माइक्रो फैराड में ही काम करेंगे मोस्टली। बहुत ही कम अपने को फैराड का नाम सुनने में आएगा। एक लिख लीजिए। चलिए जल्दी से मुझे इसका डायमेंशनल फार्मूला दे दीजिए बाबू, मुझे इसका डायमेंशनल फार्मूला तुम लोग जल्दी से दे दो। क्या बाबू इसका मुझे डायमेंशनल फार्मूला जल्दी से दे दो। डायमेंशनल फार्मूला हमको चाहिए भैया इसका, जल्दी से दीजिए ना सर। दे रहे हैं डायमेंशनल फार्मूला ना इसका। कूलम में क्या होता है भाई? फैराड को कैसे लिखोगे? कूलम को क्या लिखते हो याद करो, और वोल्ट को क्या लिखते हो? उसके भाई उसका कर लो, आ जाएगा तुम्हारा आंसर, है कि नहीं? सर आप ही लिख दीजिए। अच्छा हम लिख दें, ठीक है मैं लिख रहा हूँ। ए टू है, एम माइनस वन, सही है, M L I T four. ये माइनस टू है नहीं है, फिर से मैं सही लिख दूँ, तुम लोग राइटिंग मेरी बहुत ख़राब है भाई। M L I minus two है, माइनस टू, माइनस टू, इतना ही जाएगा। कैलकुलेट करो, यहाँ से लाओ ना, इस तरह विद्युत से लेके आओ इसको। कूलम चार्ज होता है ना क्यू आई आर से, क्या बोलते हैं यार उसको, आ, अरे अभी तो कैलकुलेट किया था, कूलम वहां से कैलकुलेट करते हैं। अब कर लो यार, सिंपल सिंपल है सब। पोटेंशियल को वर्क और चार्ज से लेकर के आओ। Q is equal to I T, Q is equal to I T, यहां से लेकर के आते हैं कूलम को। पोटेंशियल को भी यहीं से पकड़ो, हाँ, work done on charge Q into K Q by R, क्या था, ऐसे करके था ना पोटेंशियल की फॉर्मूला, वहाँ से उठाओ इसको, इसको भी I T से, I T के साथ जोड़ना चार्ज को, वहाँ से ही मिल जाएगा, वहाँ से आंसर आएगा ये। ठीक है, आगे बढ़ते हैं भाई। आंसर चेक कर लिया। देखो अरे सब मेरे करने की चीज़ नहीं है, सब तुम्हारे ही करने की चीज़ है। तुम करोगे तुम्हें आएगा, मैं करूँगा मुझे आएगा। मेरा टाइम बीत चुका, मुझे आ चुका। आते हैं क्वेश्चन पे। अब बाबू अपने को समझना होगा कि आखिर capacitor, कैपेसिटेंस को फाइंड कैसे करते हैं। तो बाबू मैंने तुम्हें सिखा दिया, कैपेसिटेंस फाइंड करने के लिए आपको कुछ भी नहीं करना है, Q amount of charge object को देना है। कोई ऑब्जेक्ट होगा होगा उसे क्यू अमाउंट लिख लो यहाँ पे, कैलकुलेटिंग कैपेसिटेंस, कैलकुलेटिंग धारिता बता चुका हूँ, फिर भी एक बार लिख देता हूँ। किसी को क्यू अमाउंट ऑफ चार्ज दोगे उसका पोटेंशियल बी से बढ़ेगा, तो क्यू बाई we तुम्हारा क्या हो गया, सी हो गया, बस। क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। हाँ हाँ सर क्लियर है। अगला टॉपिक बाबू लिखिए, स्थितिज ऊर्जा, स्थिर वैद्युत स्थितिज ऊर्जा, स्थिर वैद्युत स्थितिज ऊर्जा, या फिर लिख लीजिए स्व ऊर्जा, किसकी, सुचालक की। ठीक है, हाँ हाँ, इसे बाबू मैंने ऑलरेडी डिफाइन किया हुआ है, जैसे लेट कर लो कोई कंडक्टर है, इसके ऊपर बाबू जैसे ही पहला चार्ज आएगा तो पहला चार्ज तो बिना किसी विरोध के आएगा, है कि नहीं? पहला चार्ज बाबू बिना किसी विरोध के आएगा, लेकिन अब इसके बाद जितने भी इसके ऊपर चार्जेस आएँगे ना, उन्हें इसके द्वारा, क्योंकि जो पहला चार्ज आ गया वो तो बिना किसी रोकथाम के आया, लेकिन उसके बाद बाबू इसकी अपनी इलेक्ट्रिक फील्ड हो गई। इस चार्ज के कारण क्या हुआ, अपनी एक इलेक्ट्रिक फील्ड बन गई ना। बाकी जो भी चार्ज आएगा उसे इस विरोध का सामना करना पड़ेगा, उसे इस विरोध का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि उसे इस विरोध का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि उसे इसके विरोध का सामना करना पड़ेगा, तो इसलिए आपको कुछ ना कुछ कार्य करना पड़ेगा।
विरोध में काम करना पड़ेगा ना। हाँ, तो विरोध में क्योंकि मुझे काम करना पड़ा, इसलिए जो वर्क किया जाएगा इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड के खिलाफ, जो वर्क किया जाएगा इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड के खिलाफ, वो इसकी स्थितिज ऊर्जा के रूप में संरक्षित रहेगी। ग्रेविटी में भी जानते हो, जो वर्क मैंने ग्रेविटी के खिलाफ किया वो इस पेन के अंदर ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में सेव हो गया। उसी तरीके से स्थितिज ऊर्जा के इलेक्ट्रिक फील्ड के खिलाफ जो भी वर्क किया जाएगा वो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी स्थिर वैद्युत स्थितिज ऊर्जा के रूप में संरक्षित रहेगा। जो भी वर्क, देखो ना मैंने ग्रेविटी के खिलाफ यहाँ यहाँ पे पहना है, ऐसे काम किया, ग्रेविटी के खिलाफ काम किया, तो जितना काम किया उतना बाबू इसके अंदर ऊर्जा संरक्षित हो गई, जिसे बोलेंगे गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा। ठीक है, उसी प्रकार से जो भी काम मैंने किया क्या इसके ऊपर चार्ज को पूरा क्यू लाने में, क्यू चार्ज लाने में, पहला यूनिट चार्ज लाने में कोई मेहनत नहीं, उसके बाद जो भी चार्ज आया उसके लिए मुझे मेहनत करनी पड़ी। कितनी मेहनत करनी पड़ी सर? इसकी जो इलेक्ट्रिक फील्ड थी सबके खिलाफ काम करना पड़ा, और इलेक्ट्रिक फील्ड लगातार बढ़ती रही, बढ़ती रही, बढ़ती रही। तो बाबू जो भी मैंने काम किया इलेक्ट्रिक फील्ड के खिलाफ, वो सब कुछ इलेक्ट्रो स्थिर वैद्युत स्थितिज ऊर्जा के रूप में इसके पास स्टोर हो गया। इसी को बोल देते हैं स्व ऊर्जा, किसकी? सुचालक की, या फिर स्थिर वैद्युत स्थितिज ऊर्जा। लिख लिया? हाँ सर लिख लिया। ठीक है, डब्ल्यू लिख लें बाबू, डब्ल्यू लिख लें। हाँ सर लिख लेते हैं। डब्ल्यू क्या होगा जल्दी से कैलकुलेट कर लो। डब्ल्यू क्या होगा जल्दी से कैलकुलेट करो, दिमाग लगाओ। वर्क क्या होता था याद करो, स्थिर वैद्युत के टाइम पे जाओ, मैं ऐसे नहीं करने वाला, सब काम तुमसे करवाऊंगा, सब सब, सब बता चुका हूं। वर्क डन कितना होगा सर? पोटेंशियल से मल्टीप्लाई करेंगे चार को, that is the work done. Q V क्या था बाबू वर्क डन? डी डब्ल्यू क्या होगा? Q D Q into V, यही ना है, सही है? हाँ सर सही है। ठीक है, integration of D Q K Q by R लिख दूं, वी को क्या लिखूंगा बाबू मैं? के क्यू बाई are नहीं, यहां पे अपन जानते हैं C is equal to Q by V, तो V is equal to Q by C। Integrate बाबू कहां से कहां करेंगे, इसे भी छोटा वाला क्यू करते हैं, पूरा चार्ज नहीं है ना।
Q by V, D Q Q by V, sorry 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 Q by C, D Q Q by C, zero to Q. W कितना हो गया भाई, जल्दी फाइंड करो। क्यू का, क्यू का इंटीग्रेशन क्या होगा मेरे भाई, हाफ, जल्दी बता, हाफ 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 आ गया, हाँ सर मिल गया। चले आगे, हाँ सर चलते हैं आगे। लिख लिया W equal to half Q square by C, हाँ सर लिख लिया। इसको और तोड़ने भाई, W is equal to half Q square by C को मैं और तोड़ रहा हूँ इसको, हाफ क्यू को क्या लिख सकते हो, C V, C square V square by C, half C V square, लिख लो हाफ सी वी स्क्वायर। क्या लिखा बाबू, हाफ सी वी स्क्वायर, ठीक है। हाँ बाबू ये तुम्हारा फॉर्मूला है स्व ऊर्जा का, इसे लिखा लिख दोगे स्व ऊर्जा किसकी, capacitor की। बस याद रखना स्व ऊर्जा क्या होती है, हाफ सी वी स्क्वायर, ठीक है। अब तक बाबू जो मैंने चीज़ें बताई वो सारे आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट डिजॉल्व हो जाने चाहिए, कोई अब तक मैंने बड़ी बात नहीं बताई है। capacitor में बच्चे इसीलिए परेशान होते हैं क्योंकि पचा पचा के नहीं पढ़ते हैं। मैं बाबू बिल्कुल भी जरा सा मैं जानता हूँ कि आप लोगों के लिए ये सारी चीज़ें नहीं हो सकती हैं, इसलिए बहुत ही मतलब कि टाइम दे दे करके पढ़ा रहा हूँ, कोई बहुत तेज़ में नहीं पढ़ा रहा हूँ। चाहता हूँ कि सब कुछ आप एक बार इसके कॉन्सेप्ट गेट कर लो, फिर बिल फिर बिल्कुल एकदम स्मूथली सब चलेगा ना, कॉन्सेप्ट एक बार आ जाएगा। अब तक बाबू जो ही मैंने बताया उसमें क्या तुम्हें कुछ भी ऐसा लगा हो जो तुम्हें ना समझ में आए तो जरा सा मेरे को बताओ। अब तक बाबू जो भी मैंने बता मतलब आपको समझाया उसमें कोई ऐसी बात मैंने टफ बात नहीं की, सारी सिंपल सिंपल बातें कर रहा हूँ। कैपेसिटेंस कैसे लिखेंगे, क्यू अमाउंट ऑफ चार्ज देंगे, we potential उठेगा, ऐसे ऐसे, मतलब बहुत ही सिंपल, कुछ भी अपन ने टफ काम नहीं किया, ठीक है। हाँ सर अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है भाई। स्व ऊर्जा लिख लेगा ना भाई? हाँ सर लिख लूंगा। जैसे कि इसकी स्व ऊर्जा लिख दो, स्फेरिकल कंडक्टर है, रेडियस are है, इसके ऊपर चार्ज क्यू है, इसकी स्व ऊर्जा लिख लो। इसकी बाबू स्व ऊर्जा लिखो, स्फेरिकल कंडक्टर है, रेडियस are है, ठीक है।
लिख लिया भाई, जल्दी लिखो। हाँ हाँ लिखा, बता दूं अब मैं वही फॉर्मूला, हाफ क्या था, क्यू स्क्वायर बाई सी या half C V square. C तुम लोग इसका जानते ही हो कितना है, सी सी इसका कितना आया था सर, के आर बाई के ना, हाफ आर बाई के, वी क्या होता है सर, के Q by are, के Q by are square कर दो, half R by के, के square Q square by R square, half के Q square by R. Self energy E self इतना हो गया या डब्ल्यू इतना हो गया। सिंपल तरीका है ना? हाँ सर सिंपल तरीका है। हाँ सिंपल है, क्लियर? हाँ सर क्लियर है। आगे आते हैं भाई, क्वेश्चन कराता हूँ बाबू मैं तुम्हें। जैसे लेट करो, ऐसा क्वेश्चन है मेरे पास। एक कंडक्टर है, इससे बहुत ज्यादा दूरी पे दूसरा कंडक्टर है, मतलब इन दोनों का आपस में कोई प्रभाव नहीं है। मैं कहता हूं इसका कैपेसिटेंस, इसके ऊपर चार्ज है बाबू Q और C, Q दिया हुआ है सिक्स माइक्रोकूलम, कैपेसिटेंस है थ्री माइक्रोफैराड। इस पे ठीक उल्टा है, इस पे Q है थ्री माइक्रोकूलम और कैपेसिटेंस है थ्री माइक्रोफैराड। तुम मेरे को अब बताओ, ये तो इनिशियल है, ये क्या है, इनिशियल है। फाइनल बताओ, फाइनल क्यू सी तो वही रहेगा। अगर इन दोनों को बाबू ग्रीन वायर से, मतलब कि किसी सुचालक पतले तार से जोड़ दिया जाए, दोनों पर्याप्त दूरी पे हैं, आपस में एक दूसरे का कोई इलेक्ट्रिक फील्ड, कोई फोर्स शेयर नहीं करते हैं, आपस में एक दूसरे पे कोई प्रभाव नहीं डालते हैं। चलिए जल्दी बता दीजिए, जल्दी बताइए।
हाँ क्या ही होने वाला है बाबू आखिर। सर दोनों का पोटेंशियल सेम हो जाएगा, पोटेंशियल सेम कर दो बाबू इन दोनों का, दोनों का पोटेंशियल सेम हो जाएगा। इतना अगर आइडिया लग गया है तो दोनों का पोटेंशियल सेम करो। पोटेंशियल क्या होता है आखिर में, पोटेंशियल क्या होता है जरा गेट करो। Potential C is equal to Q by V, Q by C is equal to V. Get करना मेरे भाई, पोटेंशियल सेम कर दे दोनों का, भूल जा सब कुछ, पोटेंशियल सेम कर बस तू। कैपेसिटेंस यहाँ थ्री रख दिया ना, यहाँ इसे थोड़ा और उल्टा कर दो, इसे सिक्स कर दो, अब मजा आएगा। चलो अभी थ्री पे कर लो, आगे वाला क्वेश्चन सिक्स पे कर लेना, अभी थ्री पे ही कर लो। तुम लोग कहोगे सर आप बीच में बदल दिए, अभी थ्री पे कर लो, अगले क्वेश्चन में सिक्स कर लेना। जल्दी करो भाई, जल्दी करो, जल्दी करो बाबू। कुछ दिमाग लग रहा है क्या? हाँ पहले बताओ इसका, इसका वी कितना है, वी इसका, वी इनिशियल इसका कितना है? सर वी इनिशियल इसका है ना छः बाई तीन, कितना हुआ टू वोल्ट। इसका बाबू वी इनिशियल कितना है three by three, one volt. Clear है? क्लियर है। अपने को सब इतना मालूम है होने क्या वाला है। तुम दोनों को जोड़ो, तुम दोनों को जोड़ो। Q one Q two charge conservation तीन और छह, क्यू टोटल कितना है नौ माइक्रोकूलम, सी टोटल कितना है, दोनों को जोड़ दो। सर ये तो आपने बताया ही नहीं सर, ट्रैक सी टोटल अपन जोड़ेंगे। हाँ भाई एक बात समझना, तेरी धारण करने की क्षमता इतनी है, उसकी धारण करने की क्षमता इतनी है, तो दोनों जोड़ेगा ही ना। सी टी क्या हो जाएगा थ्री और थ्री सिक्स। पोटेंशियल कितना आएगा भाई? सर पोटेंशियल आएगा छह बटे नौ डेढ़। क्लियर है ना? नौ बटे छह क्या कर रहा हूँ वन पॉइंट फाइव, वोल्ट, ठीक है। इसको भी अब तो वी फाइनल कितना हुआ सर, 1.5 वोल्ट। क्यू फाइनल कितना हुआ, 1.5 इंटू थ्री, 4.5 माइक्रोकूलम। आ जा, वी फाइनल कितना हुआ, 1.5 वोल्ट। कहाँ गया इसका, आ, क्या बोलते हैं इसको, Q final, C final, Q final, Q final कितना हुआ, डेढ़ गुणे तीन, डेढ़ गुणे तीन कितना हुआ, साढ़े चार माइक्रोकूलम। क्लियर है? हाँ सर बिल्कुल ही क्लियर है। साढ़े चार माइक्रोकूलम यहाँ पे चार्ज हुआ, साढ़े चार माइक्रोकूलम यहाँ पे चार्ज हुआ, ठीक है। अब इसमें बाबू पहला क्वेश्चन तो ये था, दूसरा क्वेश्चन ऐसे हो सकता है, सेम से सेम इसमें दूसरा क्वेश्चन बाबू यह हो सकता है, कितना हीट लॉस हुआ इस, इस इसमें, इस बाबू इस पूरे कार्य में हीट लॉस कितना हुआ। क्या क्वेश्चन हो सकता है सर? क्वेश्चन यह हो सकता है amount of heat loss, heat loss कितना हुआ अगर यहाँ पे बहुत ही हैवी रेसिस्टेंस लगाया गया था, अगर यहाँ पे बहुत ही हैवी रेसिस्टेंस लगाया गया था तो हीट लॉस कितना हुआ, अगर नहीं लगाया गया था तो भी पूछेगा हीट लॉस कितना हुआ। सीधी सी बात है भाई, हीट लॉस तो कुछ ना कुछ होगा, सीधी सी बात है, होना ही चाहिए। कैसे बताओगे बाबू? इसकी सेल्फ ऊर्जा एस आई एस आई, फिर एस एफ एस एफ, दोनों की जोड़ दोगे, देखोगे सेल्फ ऊर्जा घटी होगी जरूर कुछ ना कुछ। जो फाइनल सेल्फ ऊर्जा है वो इनिशियल सेल्फ ऊर्जा है, परिवर्तन आएगा, ठीक है, घटेगी, मतलब टोटल, टोटल की बात कर रहा हूं, टोटल घटेगी। तो टोटल जितनी, जितनी स्व ऊर्जा में कमी आई होगी वो किसमें निकली होगी, हीट के फॉर्म में निकली होगी। गॉट it, समझ में आ गया बच्चे? बहुत ही छोटी बात कर रहा हूं मेरे बाबू, बहुत ही हल्के में समझो कि जो ऊर्जा तुम्हारी, देखो जितनी एनर्जी तुम्हारी ड्रेन हुई है वही तो तुमने काम किया होगा ना, वही एनर्जी तो हीट के फॉर्म में निकली होगी, सीधी सी तो बात है। बहुत ही हल्की बात बाबू मैं कर रहा हूँ कि जितना बाबू तुमने मेहनत किया होगा वही तो हीट के फॉर्म में ऊर्जा निकली होगी। हाँ, खुद जरा सा छोटी सी बात, बिल्कुल छोटी सी बात सोचो ना, जितना बाबू वर्क हुआ होगा वही तो हीट के फॉर्म में निकला होगा। मैं कोई टफ बात नहीं कर रहा हूँ, जरा सही बहुत बहुत बच्चों वाली बात कर रहा हूँ। तुम बाबू, मैं ऐसे लिख दे रहा हूँ, बिल्कुल भी मैं टफ नहीं करूंगा, ठीक है। हाँ, तो मैं बिल्कुल समझने में आसान रहेगा। एस आई कितना हो गया, half C three mu F three V square. बाबू म्यू है, याद रखना, थ्री म्यू एफ, ठीक है, म्यू है, वी स्क्वायर मतलब ठीक है। एस आई कितना हुआ, हाफ सी वी कितना है वन, वन का स्क्वायर। एस एफ कितना है बाबू? सर एस एफ है हाफ सी वी 1.5 का स्क्वायर। और एस एफ भी बाबू इसका भी यही है, इसका भी बाबू एस एफ इतना ही है ना, डेढ़ वोल्ट ही तो है इसका भी, है ना, डेढ़ वोल्ट। देखो ना डेढ़ वोल्ट इसका भी है final, three mu F A भी है। तो इसका मतलब बाबू हीट लॉस में लिख रहा हूँ, जरा ध्यान से देखो, हीट लॉस में लिख रहा हूँ, एस आई कितना है मेरा, हाफ थ्री टू स्क्वायर, यही कैलकुलेट कर दूं क्या, हाफ थ्री टू स्क्वायर, दो दूनी चार, चार तीन बारह, अरे छः ही तो हुआ, छः ए हो गया और तीन बटे दो ए हो गया, ठीक है, तीन बटे दो या और छः या, छः प्लस तीन बटे दो, इनिशियल माइनस फाइनल कितना हुआ बाबू, दो गुणे दो से आधा कैंसिल, हाँ sir cancel, three into one point five का स्क्वायर, पंद्रह पंद्रह में छः सौ, दो सौ पच्चीस, टू पॉइंट टू फाइव लिख दूं भाई, हाँ सर लिख दीजिए, क्या ही जा रहा है अपना, छः और तीन दूनी छः दशमलव सात पाँच बाबू कितना हुआ, छः दशमलव सात पाँच, देख रहे हो? हाँ सर देख रहा हूँ, तीन दूनी छः दशमलव सात पाँच और छः दन डेढ़ कितना हुआ बाबू, सात दशमलव पाँच माइनस छः दशमलव सात पाँच कितना गया बाबू, सर जीरो पॉइंट सेवन फाइव आ गया। लेकिन सर माइक्रो में आएगा ना, माइक्रो, और यहाँ पे कौन सा लगेगा, joule, zero point seven five micro joule energy heat के फॉर्म में निकली होगी। बहुत इजी क्वेश्चन है ना यार, ठीक है, एक ऐसा क्वेश्चन तेरे लिए भाई, जब तक तू नहीं करेगा तब तक तेरे को कैसे आएगा। हाँ क्यू वही लिखेंगे, six microcoulomb capacitance three microfarad, हाँ Q three microcoulomb capacitance six microfarad. अब करो वही फाइंड करना है, Q F is equal to what, और साथ में वो फाइंड करना है अपने को पोटेंशियल हीट लॉस, ऊर्जा का बाबू कितना क्षय हुआ, ऊर्जा बाबू कितनी क्षय हुई, यह फाइंड करना है, ठीक है। हाँ सर समझ गए।
समझ गए ना बाबू? हाँ सर समझ गए। क्लियर है, कोई दिक्कत इसमें? ठीक है। कॉन्सेप्ट भाई चबा रहा है ना, पहली क्लास में जरा सा भी तेज नहीं डालूंगा, ठीक है। एक एक कॉन्सेप्ट को जरा दिमाग में बिल्कुल चबाते जाओ, चबाते जाओ, बिल्कुल चबा चबा के काम करो। मैं कभी भी कोई काम जल्दी में नहीं करता हूँ। हाँ तुम लोगों का मुझे लेवल मालूम है ना। आगे देखो, इसके बाद सिंपल एक और क्वेश्चन कराता हूँ। चलो एक बहुत सिंपल क्वेश्चन करो। ये धरती है ना अपनी भाई, मान लो अपनी धरती है, इसे मानो स्फेरिकल अपनी जो धरती है, बस कैपेसिटेंस ऑफ अर्थ, पृथ्वी की धारिता, पृथ्वी की धारिता बाबू मुझे बतानी है, पृथ्वी की धारिता पे मुझे बात करनी है, जल्दी बता दो मुझे पृथ्वी की धारिता क्या होगी। पृथ्वी की धारिता मुझे तुम बता दो, ठीक है। रेडियस जानते ही हो चौसठ सौ किलोमीटर, बाहर एयर है, ऊपर से बाबू एक कंडक्टर तो है ही सारा चार्ज, ठीक है। मान लो कि कंडक्टर है, क्या है, कंडक्टर है, सब कुछ सरफेस पर रहता है। बस बता दो क्या करो बाबू तुम मुझे पृथ्वी की धारिता बता दो। गॉट it? हाँ सर समझ गए। हाँ समझ गए ना बाबू, ठीक है, निकल गई होगी भाई। सी बराबर four pi epsilon naught R E, clear है, आर वाई के होता है स्फेरिकल कंडक्टर का, ठीक है। बहुत ही सिंपल सवाल था। आगे आते हैं। धारिता बाबू किसके ऊपर डिपेंड करती है, किसके ऊपर डिपेंड नहीं करती है, इसकी हम लोग थोड़ी छोटी सी बात करने वाले हैं। धारिता किसके ऊपर डिपेंड करती है, किसके ऊपर नहीं करती है। तो देखिए धारिता निर्भर करती है, बताओ शेप के ऊपर डिपेंड करेगी कि नहीं करेगी, साइज के ऊपर डिपेंड करेगी कि नहीं करेगी, नेचर ऑफ कंडक्टर के ऊपर डिपेंड करेगी कि नहीं करेगी, शेप साइज नेचर, नेचर छोड़ दो, नेचर ऑफ मीडियम, हाँ मीडियम की प्रकृति, जिस मीडियम में वो रखा गया है, पानी के अंदर रखा जाए तो बात अलग होगी, अगर उसे बाबू कहाँ रखा जाए, हवा में रखा जाए बात अलग होगी। विद्युतशीलता के ऊपर समझ लो, हाँ, शेप के ऊपर डिपेंड करती है, बिल्कुल करती है। साइज के ऊपर डिपेंड करती है, बिल्कुल करती है। जितना बड़ा कंडक्टर उतनी ज्यादा विद्युत, उतना ज्यादा धारिता, जितना छोटा कंडक्टर उतना कम अपना। शेप अगर स्फेरिकल है तो ज्यादा होगा, बाकी अगर टेढ़ा अप एंड डाउन होगा तो कम होगा। जानते ही चार्ज कंसंट्रेट हो जाते हैं। मीडियम के ऊपर करती है, किसी और मीडियम में रखेंगे तो क्या होगी धारिता। धारिता यहाँ से कैलकुलेट करो ना, अगर अपन ने क्यू चार्ज दिया तो पोटेंशियल क्या होता है सर, के क्यू बाई आर. हाँ, लेकिन बाबू जानते हो कि यहाँ पे के बाई एप्सिलॉन आर लगता था। हाँ सर लगता था, के, के, के बाई एप्सिलॉन आर लगता था, ठीक है, के बाई एप्सिलॉन आर लगता था, मतलब कि अपना जो ऐसा समझना one by four pi epsilon naught, potential की बात कर रहा हूँ, विभव का, एप्सिलॉन not, epsilon R लग गया ना, हाँ सर लग गया, के क्यू बाई आर. ये तो पार्ट तुम भूल ही जाओ, यही पार्ट लगता था एप्सिलॉन आर वाला। तो इसका मतलब तुम्हारी बाबू कैपेसिटेंस सीधे बढ़ जाएगी। अगर किसी और मीडियम में डाल दिया, अगर किसी और मीडियम में डाल दिया तो सीधी सी बात है, क्यू बाई, जब क्यू बाई वी करूंगा तो सीधे यही ना आएगा, four pi epsilon naught epsilon R R, यही तो हो जाएगा, है कि नहीं। अभी क्वेश्चन करा देता हूं। इसका मतलब मीडियम के ऊपर डिपेंड कर रहा है, हाँ सर कर रहा है, दूसरे मीडियम में बढ़ जाएगा, ठीक है। दूसरी चीज पे आ जाओ, किसके ऊपर निर्भर नहीं करता। पहली बात, कितना चार्ज उसके ऊपर विद्यमान है। क्या चीज बाबू, चार्ज ऑन कंडक्टर। बाल्टी के अंदर कितना पानी है, इससे उसके अंदर पानी स्टोर करने की क्षमता पे कोई थोड़ी प्रभाव पड़ेगा। पानी स्टोर करने की उसकी जो क्षमता है वो तो रहेगी रहेगी, उसके अंदर पानी रहे ना रहे, है कि नहीं। तो कितना चार्ज है, चार्ज प्रेजेंट, उपस्थित आवेश, उपस्थित आवेश के ऊपर कभी बाबू डिपेंड नहीं करता है कितना उपस्थित आवेश है। दूसरा, विभव का मान, उसका कितना पोटेंशियल है इससे भी कोई डिपेंड, उसका वाटर लेवल कितना है इससे कोई डिपेंडेंसी है नहीं सर, कोई डिपेंडेंसी नहीं है। वाटर लेवल कुछ भी हो, पानी स्टोर करने की क्षमता तो उतनी ही रहेगी। हाँ ठीक है, वेरी गुड। तीसरी चीज बाबू क्या है, इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी, स्थिर वैद्युत, स्थिर विद्युत ऊर्जा, स्थिर वैद्युत स्थितिज ऊर्जा, स्थिर वैद्युत स्थितिज ऊर्जा, स्थिर वैद्युत स्थितिज ऊर्जा EPS, electrostatic potential energy, sorry EPE।
इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी इन पे बाबू डिपेंड नहीं करता है, इसके ऊपर, इन तीनों के ऊपर डिपेंड करता है, शेप साइज मीडियम के ऊपर डिपेंड करता है। अब रही बाबू अंतिम बात इस क्लास की, बाबू अंतिम बात, बहुत ही अंतिम बात होने जा रही है ये। अब इसके बाद मैं आज का आप लोगों का दिमाग खाना बंद कर दूंगा, लेकिन याद रखना आज जितनी बात बताया हूँ सब बिल्कुल चिपका लेना। इसके बाद शुरू होगा पैरेलल प्लेट capacitor, वहाँ पे दो कंडक्टर आ जाएंगे, वहाँ पे थोड़ा सा चीज़ें कॉम्प्लेक्स हो जाएंगी, ठीक है। अभी बाबू बहुत ही ईजी वे में पढ़ा है, मतलब ऐसा बिल्कुल कोई बोल ही नहीं सकता कि सर आप इससे ज़्यादा, मतलब इससे ज़्यादा कुछ हलवा है नहीं यार, और इससे ज़्यादा टाइम लिए कोई नहीं पढ़ाता। इसे बीस मिनट, बीस से पच्चीस मिनट में इतने टॉपिक को देते हैं अपन, बीस से पच्चीस मिनट में ये सब खत्म करते हैं। फिर भी मैंने सोचा कि आप लोग कॉन्सेप्ट को बिल्कुल डाइजेस्ट कर जाओ, जरा सा भी कुछ ऐसा ना हो कि आपके कॉन्सेप्ट में कमी रह जाए, ठीक है यार। बहुत टाइम दिया है, हाँ बहुत बोल रहा हूँ मैं। लिखो मीडियम एवं धारिता। बाबू मीडियम एवं धारिता की हम लोग अब बात करने वाले हैं। मीडियम एवं धारिता, जैसे लेट कर लो, ये बाबू कंडक्टर है मेरा, क्या है कंडक्टर? एक कंडक्टर बाबू ऐसे रखा हुआ है ना, हाँ सर कंडक्टर ऐसे रखा हुआ है। मैं ये कह रहा हूं बाबू, अगर मान लो एक कंडक्टर एयर में है या वैक्यूम में है, मान लो बाबू कहाँ है, वैक्यूम, तो इसका बाबू धारिता क्या होगा सर? कैपेसिटेंस अपन को मालूम है four pi epsilon naught R होता है, ठीक है, ठीक है। अगर बाबू इस वैक्यूम के जगह मैंने के वैद्युतशीलता का या मान लो एज का एप्सिलॉन आर वाला मीडियम भर दिया, क्या एप्सिलॉन आर वाला मामला भर दिया, मटेरियल भर दिया, ठीक है। अगर एप्सिलॉन आर वाला मीडियम आ गया, वैक्यूम हटा करके वैक्यूम की जगह बाबू क्या आ गया, एप्सिलॉन आर वाला मीडियम आ गया, तो क्या क्या हो जाएगा, यही सी four pi epsilon naught epsilon R R, बस। मीडियम के ऊपर बाबू डिपेंडेंसी कैसी है, four pi epsilon naught epsilon R R, बस इतना ही आपको और पढ़ना है, ठीक है। अब तक बाबू जो भी चीज़ें मैंने बताई उसे मैं फिर से एक बार रिपीट समराइज करने जा रहा हूँ इस क्लास की, ठीक है। बहुत कुछ बात नहीं है। हाँ, धारिता बाबू किसे बोलते हैं, कैपेसिटेंस को, सी को कैसे नापेंगे? अपन ने क्यू चार्ज दिया, we potential बढ़ा, तो Q by C V is equal to C. पहली चीज, हाँ सर गेट कर लिया अपन ने। एक वोल्ट पोटेंशियल बढ़ाने के लिए कितना चार्ज चाहिए, उसे क्या बोला, कैपेसिटेंस बोला, ठीक है। हाँ सर सही है। इसका बाबू अपना यूनिट क्या था, फैरेड था। चलो फैरेड वैरेड तो छोड़ो, आ जाओ काम की बात पे। पोटेंशियल एनर्जी की बात की, पोटेंशियल एनर्जी स्थित स्थिर वैद्युत की स्थितिज ऊर्जा क्या थी बाबू निकली, सेल्फ एनर्जी, सेल्फ ऊर्जा, स्व ऊर्जा क्या निकली अपनी सर, स्व ऊर्जा निकली हाफ सी वी स्क्वायर या फिर half Q square by V, sorry Q square by C.
ई बराबर कितना निकला, हाफ सी वी स्क्वायर या हाफ क्यू स्क्वायर सी, लिखना ना स्थितिज ऊर्जा, इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी या फिर स्व ऊर्जा, सेल्फ एनर्जी, ठीक है। हाँ, इसके बाद बाबू अपन लोगों ने अभी जो पढ़ा दैट इज इम्पोर्टेंट, और उसके बाद पढ़ा कि Q by C is V, तो वहां से हम लोगों ने चार्ज ऑन कंडक्टर का हेरा फेरा सीखा, ठीक है, कैसे हेर फेर होता है चार्जेस में। इसके पहले याद करो ना, इसके पहले हम लोग पोटेंशियल के थ्रू किया करते थे, टफ होता था, लेकिन इस बार बाबू अगर कभी ऐसे देखो पोटेंशियल तो सेम रहेगा कंडक्टर पे, ये तो जानो, अगर उन्हें कनेक्ट कर दिया गया तो वो इक्वी पोटेंशियल तो वो रहेंगे, ये तो कंफर्म है, लेकिन तुम्हें कब कहाँ पे कंडक्टर का चार्ज का जैसे सेलेक्ट कर लो, कहाँ पे तुम किसका कैपेसिटेंस का यूज करोगे, कहाँ पे स्थिर वैद्युत की वाला यूज करोगे, ये तुम्हें समझ में आ जाना चाहिए, ठीक है, इस पर थोड़ा दिमाग रख लेना। ईपीएस। तीसरा क्या पढ़ा, four pi epsilon naught epsilon R, R मतलब C tends to C epsilon R R, C into epsilon R हो जाता है कब, या वैक्यूम ये मीडियम। बाकी तुम लोग होशियार हो ही, समझ ही जाओगे, है कि नहीं बाबू? हाँ सर समझ में आ गया। आज सर ने बहुत कम बातें की, किसके ऊपर बाबू डिपेंड करती है ये सब मैंने आप लोगों को बता दिया है। डिपेंडेंसी पढ़ ली इसके अलावा, है कि नहीं? हाँ सर डिपेंडेंसी पढ़ ली अपन ने, बस यही चार बातें अब तक पढ़ी हैं, और एक भी बात बाबू आपसे मिस नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो मैं लेता हूँ इजाज़त, हाँ आप लोग इजाज़त नामे पे दस्तखत कर दीजिएगा, मिलेंगे अगली क्लास में, ठीक है, बाय बाय बाय, चलते हैं अगली क्लास में। देख भाई जितना पढ़ाया बिल्कुल यार छोड़ना छाड़ना मत यार, बहुत मतलब कि समझ ले कि रो रो के पढ़ा रहा हूँ आज मैं, ऐसे मैं करता नहीं हूँ बिल्कुल, इतन, इतना चबा चबा के पढ़ाया, बात एक भी छोड़ी हो मत भाई, ठीक है, एक भी बात, एक भी बात मिस नहीं होनी चाहिए। बहुत टाइम दिया है एक्सप्लेन करने के लिए, बहुत दिमाग, मतलब बस ए, एक भी बात भाई तू छोड़ना मत, आगे की आगे का तू छोड़ दे, आगे मैं करा दूंगा, ठीक है, पैरेलल प्लेट्स का capacitor मैं करा दूंगा, बस ये जितनी बात बताई ना ये तेरे से मिस नहीं होनी चाहिए, ठीक है। मिलते हैं अगली क्लास में।